ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको तीन राशियों से संबंधित इस वीडियो के माध्यम से जानकारी दूंगा। यह तीन राशियां बहुत ही शुभ हैं और इन तीन राशियों के जल्दी ही पुत्र प्राप्ति की मनोकामना पूरी होगी। तीन राशि वालों के कई महीने पुत्र प्राप्ति के अच्छे योग बनेंगे, यानी कौन कौन से महीने में पुत्र प्राप्ति के योग हैं उसकी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। जो भी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबा दें हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। यह तीन राशियां विशेष ही भाग्यशाली हैं और शनिदेव की कृपा है इनके ऊपर। देखो, शनिदेव को जरूर आप प्रसन्न करें। अगर आपको पुत्र चाहिए, संतान चाहिए तो शनिदेव की पूजा आज से ही प्रारंभ कर दें। शनिदेव के व्रतों का नियम का पालन करें, शनिदेव के मंत्रों का जाप करें, शनि प्रदोष व्रत करें, जिससे आपकी पुत्र की मनोकामना पूरी हो जाएगी। हर प्रकार के कार्यों में शनिदेव सहयोग देते हैं और शनिदेव की कृपा हो गई तो सहज ही आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। आज मैं तीन राशियों की जो जानकारी दे रहा हूं, ये राशियां विशेष ही भाग्यशाली रहने वाली हैं जून के महीने से, यानी जून से ही इन राशियों का भाग्य बहुत ही अच्छा चल रहा है भगवान विष्णु की कृपा से। यह नाम के हिसाब से राशिफल बताया जाता है। जो आपका नाम है, नाम के हिसाब से राशि बनती है। अगर आपकी राशि इन तीन राशियों में से एक है तो आपको जल्दी ही खुशखबरी मिलेगी। इस वीडियो के माध्यम से तीन राशियों की जानकारी दी जा रही है। इसका मतलब यह नहीं है कि और राशियों के योग नहीं है। बाकी जानकारी अगली वीडियो में आपको दी जाएगी। तीन राशियां विशेष ही शुभ हैं और भगवान विष्णु का आशीर्वाद भी इनको प्राप्त है। जल्दी ही इनकी पुत्र की, धन की मनोकामना पूरी होगी। शीघ्र शादी के योग भी बनेंगे, व्यापार अच्छा चलेगा, साथ ही स्वास्थ्य में भी लाभ मिलेगा, परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। जो मनोकामना आपकी पूरी नहीं हो पा रही थी वह मनोकामना जल्दी पूरी होगी। विशेष ही शुभ योग बने हुए, साथ ही आपको उपाय भी करने हैं। तो मेन मेन टॉपिक मैं आपको बता रहा हूं और साथ ही उपाय भी बताऊंगा, वह उपाय भी आप करते जाएंगे तो आपको जल्दी ही मनोकामना, आपकी जल्दी मनोकामना पूरी होगी, आपको लाभ मिलेगा। तो भगवान विष्णु का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा, जिससे आपके रुके हुए सारे कार्य संपन्न होंगे। आपको विशेष रूप से ध्यान रखना होगा कि राशिफल के साथ साथ में उपाय का भी विशेष महत्व है, तो उपाय भी आपको जरूर करने हैं राशियों फल के साथ साथ में।
सबसे पहली जो राशि है वह है Mithun Rashi. जी हाँ, Mithun Rashi के लिए जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, नवंबर और दिसंबर ये महीने पुत्र प्राप्ति के लिए विशेष शुभ हैं। इन महीनों में ग्रहण का अच्छा योग है, संतान की मनोकामना पूरी होगी, विद्या क्षेत्र में सफलता मिलेगी और हर बिगड़े हुए कार्य आपके संपन्न होंगे। गणेश जी की पूजा आपको करते रहना है। दूसरी जो राशि है वह है singh rashi. singh rashi के लिए जून, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ये महीने बहुत ही शुभ हैं। भगवान की कृपा से इन महीनों में पुत्र की मनोकामना पूरी होगी, धन की मनोकामना पूरी होगी, व्यापार आपका अच्छा चलेगा और साथ ही घर वालों का सहयोग भी मिलेगा, पिता का सहयोग भी आपको मिलेगा। जातक जातका स्त्री पुरुष दोनों के नाम से है राशिफल ये। तीसरी जो राशि है singh rashi वालों को भगवान शिव जी की और सूर्यदेव की पूजा प्रतिदिन करनी है। सूर्यदेव की पूजा और शिव जी की पूजा तो बारह राशि वालों को करनी है। तीसरी जो राशि है वह है kumbh rashi. कुंभ राशि के ऊपर शनिदेव की शुभ दृष्टि, गुरु का सहयोग जो कुंभ राशि को भाग्यशाली बनाया। कुंभ राशि के लिए जून, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ये महीने बहुत ही अच्छे हैं और इनमें पुत्र प्राप्ति के अच्छे योग हैं। तो आप शनिदेव की आराधना जरूर करें, आपके सारे कार्य सिद्ध हो जाएंगे। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे अपने राशि के बारे में सभी लोग जान सकें। ओम नमः शिवाय।